दाना चुपते इस कबूतर को देखकर आप जादा हैरान मत होईए क्योंकि एक कबूतर गया तो दूसरा आ जाएगा ये मौसम चुनाओं का है लोगसबा चुनाओं से पहले मरुधरा का मूर क्या कहता है जनता की नबस टटोलने के लिए हम निकले हैं इन भोले कबूतरों की तरह जनता एक बार फिर वोट देगी नेता आएंगे वोट मांगेंगे चले जाएंगे लेकिन लोगों की उम्मीदो कता सभा सबाक्षेत्र और जानते हैं लोगसबा चुनाओं से पहले क्या है मरुधरा का मूर को कि jeśli टुनाओं से पहले यहां हमने देखा कबूतर हो को दाना डाला जा रहा better canाब लोग क्या सोचकार अपने नेता का चुनाओं करेंगे उनसे जानते आप जब चुनाओं आएंगे चुट्टे करेंगे अपने नेता का चुनाओं किस अधार पर चुनेगे क्या आप एक्षा है पहली चीज तो महीला की सुरक्षा होनी ही चाहिए वो तो most सबसे बड़ा topic है especially in अवर इंडिया और बाकी तो सारी चीज़े है not only महीला सुरक्षा all over development होना चाहिए for our nation केंडिडेट देख करके आप लोगों की vote priority तै होती है या पार्टी के अधार पर या development के issue development के issue पर obviously first development है electronic voting machine केवल चुनाव के वक चलती है लेकिन कारोबार की machine और लोगों के रोजगार की machine लगातार चलती रहती है हम मालविय नगर क्षेतर में एक export unit में आये हैं यहां भी लोगों से जानते हैं कि आखिर चुनाव से पहले मरूधरा का mood क्या कहता है क्या मुद्दे जादा चर्चा में है लोग सबाद चुनाव के लोग सबाद चुनाव में पहली बात तो जो आ रहा है बिरोजगार ही जादे है और पुरानी पार्टियों ने जो अपने बादे किये थे वो अभी तक कोन पे खरे नहीं उतरे हैं तो इस बार जो swing दिख रहा है वो जो अभी सत्ता में पार्टी है उसके अगेंस्टी दिखता हुआ दिख रहा है का रोबार पर कितना फर्क पड़ा नोट बंदी से तो करीब 20-25 परसेंट को तो फर्क पड़ाई है दुबारा इससे रिगेन करने कोसिस कर रहा है लेकिन बाकी जो और भी हमाई तरह से इंड्रेस्टीज है वो भी सफर कर रही इस चीज़ की आपके काम को किस किस चीज ने प्रभावित किया है आपको क्या लगता है क्या आप सोच करके वोट देंगे पार्टी की नीतियों को देख करके या देश के काम को देख करके लेगे आपको क्या लगता है कौन-कौन से मुद्धे प्रमुकता में हैं लोकसभा चुनाव से पहले हमारे देखो कॉंगरेस आने से हमें फादा हुआ है हमारे हर बरकर को फादा होता है हर काम में फादा होता है बीजेपी से हमें अभी तक कोई फादा नहीं हुआ बीजेपी जब स करनें दो को सब्सक्राइब करें जब निए हैं आप हमेशा देखते हूं के अपने शोशल मीडिया पे कि विजब की तरफ से हमेशा आप हमेशा कॉंग्रेस के लिए कुछ नुछ ना कुछ ऐसे वह आते जोक बनके आते हैं जब जैपकी कॉंग्रेस कभी आज जोक निई पूरे इंडिया लेवल की चीज़ है और इसको हम जोक्स मना के कि यह आएंगे तो ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा पर कुछ करना नहीं है अगर ऐसा ही होता तो रायस्तान में फिर बीजे भी आती ना इन जोक्स के अलावा आपकी रसोई के मुद्दे भी वोट को प्रभूवी करते हैं हाँ बिल्कुल क्यों नहीं करते हैं आप देखी न हची थी इतनी महगाई में जारी थी और अब सब कुछ नॉर्मल चल रहा है अब तक आपने देखा गरों में रहने वाले लोग ऑफिस में काम करने वाले लोग किस तरह सोचते हैं क्या सोचते हैं चुनाव को लेकर लेकिन सडक पर जाधा वक्त बुजाररने वाले लोग, हेलेक होम्चिर लगाने वाले लोग क्या सोचते हैं क्या वोट देते भी है या नहीं इस पर उनकी क्या राय हैं आप वोट देते हों बोट देते हैं तहां के रहने वाले हो कब से ठीला लगा रहे हैं हम को चार-पांच साल होगी कम से कम क्या सोच करके बोट देते हो आप से जानते हैं क्या चाहते हो अपने नेता में किस तरह के खूबियां हो नीची नेता हैं अलग अलग बात लोग कह रहे हैं लेकिन साथ में लोग ये भी कह रहे हैं कि रोजगार उनकी प्रात्मिक्ता है, रोजगार बना रहना चाहिए मरुधरा के मूड में अलग अलग तबकों की राय हमने जानी लोग सबाचुनाओं में किस पैटरन पर वोटिंग करेंगे लेकिन जो कॉंग्रेस और बीजेपी के नेता हैं, जनपृतिनी दी हैं, वो क्या सोचते हैं, वो किस भूमीका में होंगे यह भी बात कर लेते हैं, बहराल मालवी नगर के विधायक और बीजेपी के वरिश नेता, काली चरण सराफ हमारे साथ में हैं, अभी काली चरण सराफ ड्राइविंग सीट पर हैं, उनसे बात करते हैं सराप साब लोकसभा चुनाओं में क्या तैयारिया है पार्टी 25 का मिशन 25 लेकर तो चल रही है लेकिन इसके लिए कितनी तैयार है देखे जहां तक भारती जनता पार्टी का सर्वाल है, कारिकरता अधारिद पार्टी है, और केंदर में नरंदरमोदी जी का आप कोई विकल्प नहीं है। इसलिए निच्छित रूप से भारती जन्ता पार्टी जीतेगी और राजस्तान की 25 की 25 सीटों पर भारती जन्ता पार्टी अपना पर्चम लहराएगी सरव साब आप बीजेपी का पर्चम लहराने की बात कर रहे हैं हालकि आप ड्राइविंग सीट पर हैं ये एक अच्छी बात है लेकिन अपसे पहले जब आप सरकार में थे तो आपके साथ में ड्राइवर मिला हुआ था अब आप गाड़ी खुद चला रहे हैं और विपक्ष अच्छ में राजस्तान परदेश के जो चुनाव हुए उसके मुति अलग थे और कंदर के चुनाओं के अलग मुति असे आपको जानकारी होगी कि एक बार जब अटल वियरी वाजपई लेश के प्धान मंत्री थे उस समय जब राजस्तान के चुनाव हुए तो उसमें भा के लिए प्रदेश मैं चुनावी मुद्वे अलग थे अब जो केंदर का चुनाव होने वाला है नरंदर मोध indeed का कोई विकल्प नहीं है जितने भी सर्वे आ रहे हैं पूरे हिंदूस्तान की उसमें नरंदर लेकिन प्रदेश की जनता नहीं समझदारी दिखाई और जो आठ विदान सबाक शेत्रे जैपुर लोग सबाके उनमें से पांच आप लोग हार गई लेकिन प्रदेश के चुनाओं के अलग मुद्धे होते हैं और केंदर के चुनाओं के अलग मुद्धे होते हैं यह मैं बार बार यही कह रहा हूं इसलिए निच्चित रूप से केंदर में भारती जनता पार्टी जीतेगी और जिस प्रकार की तयारी भारती जनता पार्टी मालवी नंगर तो गड़ हुआ करता था पिसली बार अब 48700 से जीते इस बार 1700 की जीत रहे गई तो यह अंतर लोकसवा में भी नुक्सान कर गया तो कोई नुक्सान नहीं करेगा मालवी नंगर विधानतवा च्छतर में हम पुने वही रिकार्ड कायम करेंगे तो यह आपको जानकारी होगी कि जब लोकसवा का चुनाव हुआ था पिसली बार तो हम मालवी नंगर से 54,000 से जीते थे और विधानतवा में 48,000 से जीते इस बार ह कुछ लोग आपको भी प्रतियाशी के रूप में देखना चाले हैं कि लोगसभा के मुद्दे अलग हैं विधानतवा की मुद्दे अलग होते हैं और लोगसवा में एक बार फिर मालविनगर क्षेत्र से वो अपनी पार्टी को मजबूती से जिता करके बेचेंगे अब ये कृणा हुण और पाण के इस दुकान पर कई तरह के पाण मिल जाएंगे लेकिन पाडियों का जैसा ही अलम Есть जिस तरह कई तरह के न ATP मिलते हैं वैसे ही कही तरह के पाण सब्सक्राइब? यहां ब के रेगुलर ग्रहक वहां पान जब घाते तो कथा ज्यादा लगवा पांडे और बरावर ये यहां लेकिन अवह हमने इनसे बात की तो पान वालों सलेक्टी के भी छो दो्तने कारग प्रण वालों के लिक्स आगे कथे का रंग अच्छा लगेगा लेकिन किन मुद्दों पर आपकी मुद्दे क्या होंगे जब आप वोट देने जाएंगे मेरा मुद्द जी के साथ हूँ साथ मेरा मुद्द तो डेवलप्रेंट और मैं उनके साथ हमेशा खड़ा हूँ उनकी बात में जादा वजन है आपने का हमेशा खड़ा हूँ या अमिशा खड़ा हूँ आप बीजेपी के राश्ट्रिय देख्ष से कुछ रिजेंबल भी करते हैं आपने सुना भी कि आपको ऐसा लोग कमेंट भी देते हैं मेरे मैं यहां का अमिशा में मेरी आडेंटिटी इनके पास अमिशा के जैसी है लोगसभा चुनाओ में विदानसभा चुनाओ के दौरान प्रत्याशी रहे नेताओं की भी एहम भूमिका होगी अरजना जी हमारे साथ हैं उनसे जान लेते हैं कि जैपूर शहर में मालवी नगर के प्रत्याशी रहेने के नाते उनकी क्या भूमिका होगी इस बार चुनाओं लेकिन विदानसभा चुनाओ में जैसा आपको सायोग मिला वैसा ही मिलेगा क्या लोगसभा चुनाओ में भी सायोग लेकिन विदानसभा के मुद्दे अलग थे बहले ही वो विपक्ष में हो लेकिन लोगसभा के मुद्दे अलग हैं मोदी के नाम पर वोट पड़ेगे आपको क्या लगता है मुद्दे कमोबेश यही रहेंगे जो आपने गिनाया जी एस टी महेंगाई चरम पर होना उद्दोग दंदे रोजगार यही सब रहेंगे या इसके अलावा भी व्यक्तिकत छीटा कशी भी कुछ असर डाल रहेंगे देगे भाजापा की जो प्रवर्टी है उसमें तो देख रहा है कि प्रधान मंत्री हों जाए उनके राष्ट्रे अध्यक्षों या उनके राज्यस तरके नेता हो यहां तक कि जिनका ज्यादा वजूद नी वो नेता भी इस तरह की बयान बाजी कर रहें जिसे यक्तिकत आ देखान मूल मुद्दों से नहीं भटके? ब्रेक के बाद आपका स्वागत है ब्रेक पर जाने से पहले हमने देखा अलग-अलग तबकों की राए, नेताओं की राए कि क्या उनके मुद्दे होंगे, क्या उनकी भूमिका होगी लेकिन सरकारी करमचारी क्या सोचते हैं? इस पर बात करते हैं मिशन बहतर के गुल्षन भागला हमारे साथ हैं? अगल जी सरकारी करमचारी की नुमाइंदिया आपको करते हैं? क्या सोच के सरकारी करमचारी लोकसबर चुनाओं में वोटिक करेगा? यह बिलीव करेगे कॉंगरेस को पर आया, I hope that. मोधी वर्सेज रहूल गांदी एलेक्शन होगा? या कैंडिडिट वर्सेज कैंडिडिट होगा? या पाल्टी वर्सेज पाल्टी वर्सेज पाल्टी होगा? पीएमों ने दखला जी नहीं करी और आज ये पिक्चर आ रही है कि नहीं पीएमों पेरलल अपनी बातचीत कर रहा था, तो इन चीजों से ऐविश्वास तो बढ़ी रहे हैं, यह तो निस्ची दो रहे हाला कि देखिए हिंदूने सिर्फ आदा चापा था, गवर्मनेंट पूरा पूरा गगए निकाल के देदिया, जिसकंदर ये और लिख दिया कि हमारे रक्षामंतरी जी पूर जूरक्षामंतरी जुन दिननों लिख दिया कि अगर पीमउट के यहां बात चल रहे हैं, तो आप भात शोज़बास ने मीटि बनाएं, यह तो पीमों रहे हो जो ह मुद्दे भी माय ने रखते हैं लेकिन ये मुद्दे बड़े होगी जैसे रफायल का हो गया या 15 अलाग रपे की जो बात बोली कि खातों में आ जाएगा या बरोजगारी की जब इतने करोड लोगों के हम रोजगार दे देंगे वह बात है यह जो तीज़े महंगाई की बा सोच करके वोटिंग करेंगे लेकिन आदियाबादी के हिस्सेदारी भी पूरी होनी चाहिए उनसे बी बात करते हैं आप लोग आधी-आबादी की रूप में जाने जाते हैं उनको आगे लाना चाहिए, उनकी सुरक्षाओं का ध्यान रखना चाहिए, आज के दोर में जो महिलाओं के उपर इतने अत्याचार हो रहे हैं, इन चीजाओं को सोचते हुए, मैं सोचती हूँ कि महिलाओं को बहुत मौका देना चाहिए मुझा किस रूप में मिले चुनाव लड़ने के लिए मिले या संक्ठर में भागीदारी के लिए मिले किसी भी चीज में मिले चुनाव में अगर लाते हैं अपन तो चुनाव में मिले अगर और कोई फील्ड में काम करना चाहती है अगर महीरा तो उसको सपोर्ट मिले वाकाइदा सपोर्ट इस तरह से मिले कि नहीं कोई सरकार की तरफ से मिले या घर की परिवार की तरफ से लेकिन सरकार की तरफ से मिले तो घर वाले प्राजनिती में और हर चेतर में अच्छे मौके थे बेरोजगारी पे जिस से कम से कम बेरोजगारी तो कम हो महंगाई है इसके मुद्धों को भी समझार मालविय नगर में इस बार आपका मुकाबला बड़ा टफ रहा था कॉंग्रेस और बीजेपी दौनों के बीच में क्या उस मुकाबले का भी कोई असर आप लोगों के वोटिंग पर पड़ेगा लोग सबा में जब नहीं बिल्कुल नहीं पड़ेगा क्योंकि हार ने के बावजूद भी हम ये नहीं कह सकते कि ये कॉंग्रेस के प्रत्याशी के हार हुई है क्योंकि हार इस तरीके की थी उन्हों संभव लगता है या नहीं भी है संभव तो होना चाहिए उसका रिजन ये कहां तो हम महिलाओं के बरावरी की बात करते हैं दूतरी तरफ हम 50% की बात अपन करते हैं राजनीती में 50% नहीं तो 20% महिलाओं को रिजर्वेशन मिलना चाहिए जिससे वो महिलाओं की हर समश्य कुछ बारिकी से सम्झेंगे अत्याचारों में भी कमी होगी सुरक्षा में भी बढ़ो थी होनी चाहिए तो मेंगों को मिलना ज़िए रिजयर विशिव शोशल मीडिया कितना कारगर होता है चुनाव में चुनाव में इसका कितना असर है? लेकिन आप लोगों को क्या लगता है कि 25 पर महिलाओं को कितनी एक टीट नहीं चाहिए? एक तरफ हम बात करें कि 49.something जो है हमारे देश की महिला मत दाता है उस इसाब से देखा जाए तो कम से कम हर पार्टी हर राजनेतिक पार्टी ता 33% आरक्षिन की बात करती है नहीं 33% 25 में से कम से कम 10 सीटे नहीं 10 देते हैं तो कम से कम 6 सीटे महिलाओं के लिए तो रखे तो महिलाओं के लिए रिस्क क्यों नहीं पार्टी इस सीज के बारे में क्यों नहीं सोचती है प्रतियासी हो लेकिन प्रतियासी ऐसा तो जो आम पॉबलिक से धरातल से जुड़ा हुआ होना चाहिए जो अपनी लड़कियां भाहर जाती है उनके दिन रात होने के बदद थोड़ी सी दिन ढलाने कोई निकलना भाहर मुस्किल है आपको लगता है कि इस चलन से लोग आते हैं और उनको यह पता है कि जो काम करने वाला केंडियेट है उसको ही हमें टिकेट देके और विजयी बनाना है वह हमारे लिए काम करेगा वह चीज अब इतना माइनी नहीं रखती कि पहले एक पार्टी थी अब दूसरी आएगी अगर आप अच्छा कंडिडेट चुन लेकिन कंडिडेट अगर अच्छा है हमारी प्रॉब्लम समझे और फील्ड में यही सर्वे होना चाहिए कि कौन कंडिडेट अच्छा है और जनता के अनुसारी कंडिडेट चुनना चाहिए फील्ड में सर्वे करगे कि हाँ इसके बोट ज्यादा है फील्ड में सर्वे दरसल लोकसबा चुनाओं हो या विदान सबा चुनाओं इन से पहले किये जाने वादे और हकीकत में उन वादों के साकार होने के बीच एक तालमेल है उनकी समानता इन पट्रियों से है उनकी तुलना की जा सकती इन पट्रियों से वो पट्रियां जो दूर कहीं जाकर आपस में मिलती हुई तो दिखाई देती है लेकिन हकीकत में मिलती कभी नहीं है खेर उम्मीद की जानी चाहिए कि जब लोगसभा चुनाओ के बाद नई सरकार बनेगी चाहे जिस भी पार्टी की बने वो लोगों की उम्मीदों पर खरा उतरेगी और चुनाओ पूर किये अपने वादों को भी साकार जरूर करेगी मरूधरा के मूड में आज इतना ही अगली बार जानेंगे एक और संसदी एक शेतर से विदानसवा क्शेतर से कि क्या है वहाँ के लोगों की राए नमस्कार